Hi guys, welcome to my channel three angel. Three angel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का video एक इंटरेस्टिंग video है गाइस। आज हम देखेंगे कि आपके दुश्मन का क्या कर्म है और उसको क्या कर्मों का फल मिलने वाला है, उसको क्या दंड मिलेगा। हम कोई नहीं होते हैं किसी पर ब्लेम लगाने वाले, क्योंकि सबकी अपनी अपनी सोच होती है, अपनी मना स्थिति होती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि आपको धोखा देते हैं, चीट करते हैं या चोट पहुंचाते हैं या पीठ पीछे गलत गलत बातें करते हैं, आपका नुकसान पहुंचाते हैं। ये सभी गलत ही कर्म हैं। अतः आप इसकी जो आपके साथ गलत करता है, देखते हैं हम उनको क्या सज़ा मिलेगी, आज हम ये जानेंगे। प्रिय मित्रों, यहाँ पे दो ऑप्शन रखे हुए हैं, जिसमें से आपको जो भी अट्रैक्ट करता है, जो भी अच्छा लगता है, आप अपने दिल से चुनें। ये पहला ऑप्शन है, ये सेकंड ऑप्शन है। आप दोनों में से कोई चुन लीजिए, फिर रीडिंग शुरू करेंगे। हाय गाइस, जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन चुना है, देखते हैं इसमें क्या रीडिंग निकल कर आती है। इस इंसान से आपकी दोस्ती थी, लेकिन दोस्त होकर भी ये इंसान ने आपको धोखा दिया है, चीट किया है। आस्तीन का सांप बनकर ये इंसान रह रहा है और आप आपकी गलती आ, ही गलती निकालता जा रहा है, अपने आप आपसे बड़ा समझ रहा है। हैसियत वाइज भी आपको हमेशा ये नीचा दिखाने की कोशिश करने में लगा है। आज जो बात बोलेंगे वो सुनेंगे नहीं। जो भी आप बात उसको बोल रहे हैं, जो भी आप उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वो नहीं सुनेगा, आपका दोस्त नहीं सुनेगा। यह एक दोस्त नहीं बल्कि एक दुश्मन ही करता है। अतः ये जो कर्म कर रहा है उनको क्या दंड मिलेगा। पहला देखते हैं, जैसे आपको वो धोखा दे रहा है उसको किसी और से धोखा मिलेगा, उनकी कोई भी बात नहीं सुनेगा और जो अपने आप परेशान हो जाएगा और वो बहुत ही रोएगा। अर्थात कहने का अर्थ ये है कि जिस प्रकार वो आपको परेशान, दोस्ती रखते हुए भी आपको परेशान कर रहा है, उसको भी कोई दूसरा मिलेगा, दूसरा उसको परेशान करेगा या या उसको नीचा दिखाएगा। साथ ही साथ उसको समाज में उसका पद पद भी जो है, मान सम्मान जो है वो कम होगा और साथ ही साथ उसका लोग दुरुपयोग भी करेंगे। उसकी जो अपमान की स्थिति होगी वो खुद नहीं समझ पाएगा कि मेरी क्या स्थिति हो रही है समाज में। उसका जो घमंड है वो चूर चूर हो जाएगा। इसलिए कहते हैं कि दोस्त हो गए दुश्मनी कभी नहीं करनी चाहिए। हर इंसान को दोस्ती सच्चे मन से और अच्छे मन से निभानी चाहिए, क्योंकि दोस्ती जो है भगवान, सच्चे दोस्त जो हैं वो भगवान बनाते हैं। और साथ ही साथ अगर सच्चा दोस्त हो तो वो जीवन भर साथ निभाता है।
हाय गाइस, जिन्होंने सेकंड फ़ाइल चुना है, देखते हैं इसमें क्या निकल कर आता है कि आपके कौन से दुश्मन को क्या फल मिलेगा। आप जिस इंसान के बारे में पूछ रहे हैं उनका बुरा कर्म क्या है और उनको क्या दंड मिलेगा। इस इंसान में इतनी बैड एनर्जी भरी हुई है कि आ, कुछ नहीं कर सकते। इसका आसपास के लोगों के साथ साथ गंदे व्यवहार भी हैं और इनका व्यवहार भी अच्छा नहीं है। इससे इनमें बैड एनर्जी खींच रहे हैं तथा बुरे से बुरे इंसान के साथ रहते रहते ये बुरे इंसान भी बनते जा रहे हैं। ये इंसान जो है वो काला जादू पर भी विश्वास करता है। अपने भले के लिए, अपने सुख के लिए ये अपने दूसरों को ये नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है अर्थात दूसरों पर जादू करवाते हैं, जिससे कि आपका परिवार और दूसरों का बहुत बड़ा नुकसान हो। और ये अब अच्छे कर्म नहीं कर रहे हैं। इनमें नकारात्मक ऊर्जा भरी हुई है और ये सोच रहे हैं कि दूसरे का कितना से कितना नुकसान हो। इनके दिमाग में अपनों और अपनों के प्रति बहुत बैड थॉट है। ये चाहते हैं कि अपना भला चाहते हैं और दूसरों का नुकसान चाहते हैं। इनमें कोई भी सकारात्मक ऊर्जा नहीं नज़र आती है। इनको भगवान ने सारी सुख सुविधाएँ दी हुई हैं, लेकिन इनके मन में इतना लालच भरा हुआ है कि चाहते हैं कि कहाँ से कहाँ मैं दूसरे का छीन कर अपना बना लूँ, यानी दूसरे से छीन कर खूब धनी हो जाऊँ, खूब अच्छा हो जाऊँ, ये सब भावना इनके अंदर भरी हुई है। साथ ही साथ ये दूसरों को आगे बढ़ना नहीं देख सकते हैं, केवल अपना ही भला करना चाहते हैं, केवल अपने बारे में सोचते हैं। इनको जितना ही मिलता है उनमें संतोष नहीं है इनको। इनका ये व्यवहार है कि दूसरे से किस प्रकार छीनूं और किसका हड़प लूँ, यही गंदी भावना है इनके मन में। ऐसे लोग कभी भी दूसरे का भला नहीं करते हैं, बल्कि अपना ही नुकसान करते चले जाते हैं। ज़िंदगी भर रोते रहते हैं और नकारात्मक सोच वाले लोग जो हैं वो हमेशा ही नीचे गिरते जाते हैं और अपने तो गिरते ही हैं, साथ ही साथ दूसरे लोगों को भी बहुत परेशान करते हैं और साथ साथ दुखी करते हैं। इनके कर्मों का दंड जो होता है बहुत गंदा होता है। इनके पास जो घर बिजनेस होता है सब नुकसान में जाता है, वो लकीर के फ़कीर हो जाते हैं। इनको भगवान जो है ऊपर वाला सज़ा देता है, खुद देखता है कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, उनकी सज़ा वो ईश्वर ऊपर वाला देता है। ये लोग इधर की बातें उधर करते हैं, ये झूठ बोलते हैं तथा दूसरों का जो भी सामान है वो छीनने की कोशिश करते हैं। अतः ऐसे इंसान बहुत जो होते हैं गंदे होते हैं और सच्चे इंसान को ये लोग झूठ बोलकर या फिर चीट करके फंसाते हुए फंसाते हैं।
या तो फिर उनका, उनको गलत साबित करते हैं। इनको लास्ट में, अंत में समाज में अपमानित होना पड़ता है। साथ ही साथ जितनी भी इनकी प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी से भी छूट जाते हैं, या तो इनकी प्रॉपर्टी अपने आप ही भगवान ख़त्म कर देता है और ये लोग हाथ मलते रह जाते हैं, क्योंकि ईश्वर के आगे किसी का नहीं चलता है। जो दुश्मन दोस्त होते हुए भी दुश्मनी करता है, उसको ईश्वर भी नहीं छोड़ता है, क्योंकि ईश्वर की लाठी में आवाज़ नहीं होती, लेकिन पड़ती ज़रूर है। अगर आपको ये रेजोनेट करता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.